नमस्ते ओवर्वी में आपका सौगत है तीन प्रश्ण तीन विशय क्यों योगी जी गई गोरकपुर दूसरा किसके साथ जाएंगे चंद शेखर रावन टीमसी ने गोवा में क्या खोया क्या पाया सबसे पहले बात कलने योगी जी का गोरकपुर से एलेक्शन लड़ने का आज अलान हुआ है लेकिन उसके आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे आगरा कर लो कि चैनल को सबस्क्राइब करिए और जो मेंबर्स बनने का ऑप्शन है उसको भी अकर एक्साइज करेंगे उसको भी अकर मेंबर बनेंगे तो हमारे लिए अ आसानी होगी तो वही बात क्यों योगी जी का ये घुरकपर IJP ने अपनी पहली लिस्ट जारी की 107 नाम हो की वो first phase और second phase के नाम थे first phase के 58 में से 57 सीट उन्होंने अलिडी एनॉंस कर दी और second phase की सीट एनॉंस की और एक दो सीट उन्होंने जो बात की फेज है उनकी में आ गया है कि वो वापस जाके गोरकपुर के गोरकपुर सदर सीट जो है उससे election लड़ेंगे मैं यह बता दूँ कि आजे तिनाज जी अभी तक सीधे MP बनते हुए आए हैं आजे तिनाज जी कभी MLA का election नहीं लड़े हैं जब वो चीफ मिनस्टर बन गए तब वो MLC रूट से उन्होंने विधान परशद में प्रवेश कर लिया था और विधान परशद सदर्स के रूप में ही काम किया लेकिन अब वो विधान सभा में आने की बात कर रहा है सबसे पहले तो मैं इसका बहुत स्वागत करता हूँ कि कम से कम जो चीफ मिनिस्टर कैनिडेट्स हैं उनको विधान सभाई एलेक्शन लगना चाहिए यह मैं बहुत दिनों से कहता आ रहा हूँ यह जो बैक डोर एंट्री वाला मामला है वो गड़ बढ़ है तो एक तो यह अच्छी बात है लेकिन जो गुरकपुर सदर उन्होंने चुना है इसके पीछे भी थोड़ा देखने वाली बात होगी कागस में देखा जाए तो लोगों को लगेगा कि भई इननों ने वहां पे राधा मोहना गरवाल जी का टिकेट काट दिया गया राधा मौना गर्वाल जी का बैग्रोंड पहले मैं आपको बता दूँ और फिर आपको आसानी होगी 2002 में योगी आदित नाज जी ने एक तरसे रिबेल कैनिडेट खड़ा किया वहां के बीजेपी के अधिकरत उमीदवार थे शुप्रताप शुकला जी जो चात्र यूनियन से आ रहाए थे और पाद में अभी हाल के दिरों में उनको सेंट्रिल गौर्वर्मेंट में वित्मंत्री भी बनाए गए थे पिछले 2014 वाली सरकार में रासभा मेंबर हैं उनके अगेंस्ट योगी आदितनार जी ने विश्व हिंदू परशद के नाम से डॉक्टर लादा मुहन अगरवाल को खड़ा किया था और उन्होंने शुप्रताप शुकला को एलेक्शन हरा दिया था उसके बाद डॉक्टर लादा मुहन अगरवाल बहुती आम जन जैसे हैं बहुती इमानदार डॉक्टरी का पिशा करते हैं लोगों के लिए हर जब मौझूद रहते हैं हर उसके लिए खड़े रहते हैं कोई जात और इस तरह की राजनीत नहीं करते हैं और उसके बाद उन्होंने अपना एक स्ट्रॉंग बेस बनाया और वो लगातार चुनाव जीतते आ रहे हैं बात के दिनों में क्या उनकी और योगी जी की दूरियां बढ़ गई थी जो जिनोंने उनको उनके मेंटोर से जिनोंने बनाया था वो उनके अगेंस्ट हो गई और फिर योगी जी ने दो बार तो बहुत ही ज़्यादा कोशिश की कि उनका टिकेट कट जाए किसी भी हालत में एलेक्शन ना लड़ें लेकिन वो इन सब के बाद भी योगी जी के ना चाहते हुए भी वो वहां से उनको टिकेट मिला और उन्होंने एलेक्शन जीता इस बार राधा महन अगरवाल जी का टिकेट काट दिया गया है राधा महन अगरवाल जी लोकल लेवल पे बहुत प्रतिश्ठित और बहुत इमानदार और अच्छा चहरा है अब ये देखने वाली बात होगी कि राधा महन अगरवाल जी चुप चाप घर बैठ जाते हैं या उनको कोई दूसरी पार्टी अपने तरफ लाती है हाला कि ये वाली मुझे लगता है कि ये होना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि रादावान अगरवाल जी जो वी एच्पी और इस तरह की उसको सब्सक्राइब करते हैं आइडियोलोजी को तो उनका दूसरी पार्टी में जा परकुर शहर से हैं जहां पर मठ है उनके लिए आसान रहोगा कैमपेंड करना इत्यादी इत्यादी लेकिन एक हरदम ध्यान रखियेगा कि इस देश में इलेक्शन इंदा गांधी भी हार जाती है इस देश में उत्तर प्रदेश में सीबी गुपता भी इलेक्शन हार सकते इसी रिजीम में योगी जी जहां से MP थे जब MP बन के हटे उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर केंडर में मुझी जी की सरकार या उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार उसके बाद उनकी खाली हुई सीट में जब बाई एलेक्शन हुआ तो बीजेपी एलेक्शन हार तो इसलिए taken for granted कुछ नहीं आ जा सकता है 107 में ऐसा कहा जा रहा है कि 21 नए चाहरे हैं तो करीब 21 टिकेट काटे गए हैं तो अगर 107 में 21 टिकेट काटे गए हैं तो इसका मतलब टिकेट काटने का सिलसला जो था वो थोड़ा कम हुआ है पहले थाना कि करीब 2100 लोगों के टिकेट काट दिये जाएंगे तो कोई कहता था 700 से कम नहीं होंगे वन थर्ड के तो कटेंगे ही कटेंगे लेकिन जो अभी आया है उसके हिसाब से करीब 18-19% लोगों के टिकेट कटे हैं तो अगर 403 में सारी जगा BJP नहीं वो किया था अगर 403 की बात करें तो मोटे तोर पे करीब 70-75 लोगों के टिकेट कट चकते हैं कुछ लोग किसके टिकेट कट हैं कुछ लोग बाहरी चले गए और कुछ लोग छोड़के चले जा रहा हैं बहिलाओं के उमीदवारी के उमीदवार बनाने को 40% पर रखा बीजेपी उसको 10% से कम करीब 9% पर लेके आई है अब दूसरी बात की चंद शेकर रावण जी किसके साथ जाएंगे क्योंकि चंद शेकर रावण जी का इधर नाम नहीं आ रहा था चंद शेकर रावण जी एक लंबे समय तक एरिस्ट किये गए थे यूगी सरकार द्वरा एरिस्ट किये गए थे फिर वो एक साल बात छूटे थे फिर उस समय उनसे प्रियंका गान्दी मिलने गई थी और बहुत कस्के इस तरह की चर्चा थी कि वो कॉंग्रिस जोइन करेंगे ये कॉंग्रिस के साथ जाएंगे लेकिन वो वहाँ नहीं गए फिर चर्चा शुरू ही कि ने वो समाजवादी पार्टी के साथ जाएंगे समाजवादी पार्टिक सा जाएंगे वहाँ पर बेंगे कल चंद शिकर जी लखनुग आये थे और उन्होंने आके अखले शादव जी से मुलाकात की थी मुलाकात करने के बाद उनकी सीट का जैसा कहा जा रहा है सीट कितनी इनको जादव चाहिए थी उनको चकाम दी जा रहे हैं थी जो भी था वो मामला प्तै नहीं हो पाया और वो आपसे ले गए उन्होंने एक आज प्रेस कांफरेंस की और प्रेस कांफरेंस करके उन्होंने कहा कि अखले शादव के ऊपर थोड़ा हमला किया मुझे ये लगता है कि भई आप उनसे पर सीट मांगने गए थे एक दिन पहले आप उनको अपना नेता बनाने को ताइब यार थे उनके साथ अलाएंस करना चाथे थे अब आप कहा रहे हैं कि छे मैने तक बात ही कर रहे थे और मैं उनसे बार बार बात करना चाता था वो अरे भई बात नहीं कर रहे थे तो आपको ये तो पहले भी जानना था तो इस समय चुक्छिए आपकी सीट का एड्रिस्मेंट नहीं हो पाया तो ये मेरे के पास खोने को कुछ है नहीं जहां जिस एरिया से हमारे चंशिकर जी आते हैं वहां उनके दो बड़े नेता इमरान मसूद साब और दूसरे सैनी जी जो उनके सिटिंग मेले भी थे ये दोनों लोग उनका दामन छोड़ चुड़ चुके हैं इमरान मसूद साब सपा में चल ले गए हैं तो वहां कुछ है नहीं तो मुझे नहीं लगता है कि इनको चंशिकर रावण जी को कॉंग्रिस को उस जगह अकुमडेट करने में कोई दिक्कत होगी जितनी सीते भी मांगेंगे वो मुझे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए लेकिन कॉंग्रिस को ये देखने फाली बात होगी कि चंद शेकर रावण जी के साथ जाने से उनका क्या फायदा हो रहा है क्या चंद शेकर रावण जी 2024 में आपके साथ रहेंगे या जहां अपना भला देखेंगे वहाँ चले जाएंगे क्योंकि वह जोई नहीं कर रहे हैं चंद शेकर रावण जी के साथ जो भी पार्टी कट बंदन करें, उसको जरा उनके लॉंग टम साथ रहेंगे नहीं रहेंगे, क्योंकि वो भी केररिस्ट है, और उनको यह लगता है कि मुझे और आगे जाना चाहिए, उनको हर दम जब आप उनका इंटरिवु देखिये, तो उनको लगता है कि उनको वो इस्थान नहीं मिला, जो इस्थान के लाइक थे, तो मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा जो भी पार्टी उनके साथ करें, उसको कौशिस रहना थी है, क्योंकि वेस्टन यूपी में अभी भी जो शुलकास वोट है, उस पे पकड़ तो मायवती जी की ही है, उस पे ये सोचना कि चंशेकर या रहा है, इनका बहुत, इसमें कोई दोराय नहीं, बहुत काम किया है, इनोंने यूद के बीच पॉपलर है, लेकिन पूरी तरह पकड़ अगर इनकी नहीं मानी जा सकती है, कि ये पूरी तरह से इनका कंट्रोल है, तीसरी बात कि टी-म-सी ने गवा में क्या खोया क्या पाया, तो त्रिनुमूल कॉंग्रेस के हमारे जो प्रशान कि शोर जी थे, जो कई बार पॉलिटिक्स में आना चाहे, मतलब किसी तरह से पॉलिटिक्स में आएं, फिर आएं, नेकिन उनका मामला बन नहीं पाया, तो वो अपने को मैनेजमेंट गुरू कह लीजे, एलेक्शन मैनेजमेंट गुरू कह लीजे, वो एलेक्शन मैनेजमेंट गुरू जादा थे, उन्होंने जैसा कहा गया है, जैसा लोगों ने क्लेम किया, उन्होंने भी कहा कि इसमें सारा कुछ योगदान प्रशान किशोर जी का था, उसके निर्णे लेने की छमता उनके पास हो जाए figurehead के तोर पे राहुल गांदी या कोई हो जाए लेकिन candidate किसको बनाना है किसको रखना है यह सारा कुछ प्रशान किशोर जी करें वो बात बनी नहीं तो अब जब वो निकल आए तो वो आप कहते हैं कि मैं Congress को खतम करना मेरा एक धे है Congress को खतम करना किसका और धे है भाजपा का धे है तो भाजपा और प्रशान किशोर जी के धे अब एक हो गए है देवा common objective कि मुझे Congress को खतम करना है ठीक है भाई? वो Congress को खतम करने के चक्कर में लगए है उन्होंने ही एक ये एक grand plan बनाया कि अब opposition जो है वो UPA नहीं है UPA is irrelevant अब त्रिनुमूल Congress से कोई larger opposition बनाएगी और उसी के तहत उन्होंने सबसे पहली कारवाई दो जगह की एक तुपरा में की और एक गवा में की तुपरा में वो Congress की महिला Congress के अध्यक्ष थी उनको तोड़ के ले गए अपने हाँ और उनको MPP बनाया Congress से वो गवा में जो उनके फेलरों साब थे उनको तोड़ के लाए टीमसी में और ये हुआ कि अब टीमसी जो है वो गवा में जाके बिलकुल सब कुछ ठीक कर देगी और वो वहां सबसे बड़ी पार्टी के बनके वही सरकार बनाएगी ये काफी यहां मशक्कत होती रही और सारे टीमसी के लोग वहां पहुँच गए और एलेक्शन के मोड में आ गए और बीच में ममताब एनरजी भी बॉम्मे तक चली गई और अब यह हुआ कि अब तो मैटर ऑफ टाइम है जब टीमसी को वो प्रशाद किशोर जी गवा की चीफ मिनस्ट्री लाके दे देंगे इस बीच चीजें चलने लगी अपनी कती से चलने लगी गवा में कैंपेंड शुरू है जनती जी आ गई बीजेपी बिना मनोहर परिकर साहब के साथ ये एलेक्शन लड़ाई है वो अब नहीं है उनके इतना बड़ा लीडर कोई था नहीं बीजेपी के अपनी अंदुरूनी सम्मत से आएं उनके आँ से कुछ लोग तूटके कॉंग्रेस में भी गए है कॉंग्रेस भी एक तरह से गवाम है क्योंकि पिछली बार वो जीता हुआ एलेक्शन भी उनके अपने चुनावी जो मैनेजर या जो उस तरह के जो लोग बनाए गए थे उन्होंने वहाँ सरकार अपने कारणों से नहीं बनी नहीं तो वहाँ कॉंग्रेस के सरकार मननी चाहिए थे तो वहाँ पे कॉंग्रेस अपने धंक से इसको जोड़ तोड़ कर रही है इस बीच महुआ महित्रा जी का स्टेटमेंट आया है टेमसी की तरफ से कि भई अगर बीजेपी को हराना है तो उन्होंने कॉंग्रेस के साथ एड़िस्मेंट की बात कही है एक जगह से और आया है शरत पवार साहमने भी ये बात अपनी प्रेस कांफरेंज में कही थी अब समझ में नहीं आता है कि TMC जो एलेक्शन जीत गई है उसको यहां से अब प्रशांद किशोर जी को टाटा भाई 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 बोलना चाहिए कि अभी भी प्रशांद किशोर जी जिस धंक से जिनका एजेंड़ा अब कॉंग्रिस को खतम करना है उनके साथ उनको अपना कंसिल्टेंट रखना नहीं है तो फिर यह सब बातें भूल करके एक लारजर ऑपोजिशन का हिस्सा उनको बनना होगा और यह भी तैह है कि उस लारजर ऑपोजिशन जब भी बने उसमें कॉंग्रिस उसका कोई न कोई पक्ष या कोई न कोई फैक्शन जरूर रहेगा और वो कोई ऐसा फैक्शन नहीं रहेगा वो एक तरह से लीडिंग फैक्शन रहेगा तो आज के लिए बस इतना ही आपके स जॉइन कोलाबरेशन है शो का नाम है 9.30 नाइट शो साड़े नौ का नाइट शो साड़े नौ के नाइट शो में हम लोग जब 10 मार्च तक 10 मार्च को वोटों की गिंती है तब तक कम से कम एक डेली का एक डिसकेशन रखेंगे रात में साड़े नौ बजे चार पांच इसमें पार्ट्समेट करना चाहें खुद भी ऐस पार्ट्समेंट बनके तो वो आप अपनी इच्छा बताएं भेजें और हम लोग ज़रूर उसमें कुछ न कुछ करके खोशिश करेंगे कि आपको भी अकुमूरेट करते रहें थैंक यू सो मच